नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बोश्वादत है आप सभी को दीपावली के पाउन पर परहारदिक सुपकामना या और बधाई दोस्तों आज हम एक प्रोड़क्ट लेके आए हैं और इसकी हम लोग अन्बॉक्सिंग करेंगी इसका नाम है दोस्तों यह programmer है special programmer दोस्तों इस programmer से आप LED TV हम लोग जो repair करते हैं उसकी बोल रोड़ती है, bios Alice IC लगी होती है उसका software होता है, उसको आप आसानी से install कर सकते हैं कभी-कभी setup का standby भी होता है और release नहीं करता है, software की problem होती है तो इससे आप आसानी से उसको ठीक कर सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है और इससे आप LED TV बनाने में आपको काफी मदद यहां पे मिलने वाली है दोस्तों इसका model number जो है आपको मैं दिखा देता हूँ RT809 सीरीज का यह programmer है तो आज हमें इसको purchase करके लाया हूँ और आप सभी के सामने में इसको unboxing करता हूँ दोस्तों सबसे पहले जब आप box खोलते हैं तो इसमें आपको एक programmer मिल जाता है यह कुछ इस type का है मैं आपको इसको बाहर निकाल के दिखा देता हूँ तो दोस्तों यह आपको programmer है इससे जो है आप अपनी laptop में PC में लगा के आप LED TV की board को ठीक कर सकते हैं आपको repair करने में यहाँ पे आपको आसानी होने वाली है तो दोस्तों यह programmer कुछ इस type का आपको मिलेगा जब आप box कोलते हैं इस side में आपको यहाँ पे देख बाहरे हैं दो port दिखाई देरे हैं एक USB port है और दूसरा VGA port है और दूसरी side में आपको मिल जाता है दोस्तों यहाँ है HDMI port और इस side में आपको एक मिल जाता है VGA port तो दोस्तों यह आपके लिए बहुत ही उपयोगी है अगर आप LED TV रिपेर करते हैं बगल में आपको दोस्तों यहाँ पे एक स्विच लगी हुई है रीशेट की स्विच है इससे आप इसको रीशेट कर सकते हैं तो यहां पर दोस्तों आपको reset की switch मिल जाती है और उसके बाद यहां पर आपको एक jack लगे हुई है इसमें अगर आप IC जो उसकी होती है उसको program करने के लिए अगर आप IC बाहर निकाल के program करेंगे तो यहां पर उसकी जरुवत पड़ेगी अब आए इसमें देखते हैं इसके लगा के जो BIOS IC होती है फ्लेस IC, Memory IC के नाम से लोग जानते हैं तो उसको आप निकाल के यहां पर लगा के program कर सकते हैं दोस्तों आगे देखते हैं इसमें cable मिल जाती है यह BGA cable है आप monitor में लगा देखते हैं PC में लगा देखते हैं काफी कई जगें उज़ूदी है और यहां पर कुछ adapters और मिल जाते हैं आपको इस टाइप के इससे भी आपको program करने के लिए कभी कभी जरूत पड़ती है वैसे सामनेतिया क्या होता है दोस्तों आप इसमें जो आप cable मिला हुआ है यह cable से direct आप जो आपका motherboard है LCD LED TV का उसमें BGA port में लगा के direct इसको आप program कर सकते हैं और यहां पर कुछ connectors मिल जाते हैं दोस्तों इस टाइप के तो यह connector आपको देख लें इस टाइप के काफी इसमें कई connector रखे होते हैं उसके बाद दोस्तों यह cable आपको मिलता है यह USB cable है आपके PC से यह programmer को कनेक्ट करने के लिए है तो यह cable भी आपको मिल जाता है उसके दिया गया रहता है इसको अपने आप PC में स्टॉल कर सकते हैं तो दोस्तों यह आपके लिए काफी उपयोगी चीज है तो दोस्तों यह आपके लिए काफी उपयोगी होने वाला है क्योंकि आप जो market में Chinese board मिलती है LED TV की उसको लेके आते हैं तो कभी-कभी उसमें क्या होता software नहीं होता है और आप उसको pen drive की माध्यम से software करने की कोशिस करते हैं लेकिन आपका software मैच नहीं होता है तो इस programmer को लेने के बाद आपके लिए referring काफी आसान हो जाएगी तो दोस्तों मैं प्रोग्रामर लेके आया हूँ इसमें आपको वीडियो मैं आगे भी बनाता इस programmer से कैसे LCD TV की board को प्रोग्राम करते हैं इसके लिए आपको हमारी अगली वीडियो के लिए मेट करना होगा दोस्तों हमारी दोरा बनाई गए वीडियो आपको कैसे लगी जरूर बताईएगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दें